दुनिया भर में सबसे ज़्यादा सोने की खपत होती है हर देश में भारी मात्रा में सोने का आयात होता है यही वज़ा है कि बड़े पैमाने पर सोने के समंगलिंधी होती है जहां पर बड़ी ही चालाकी से सोना एक देश से दूसरे देश में जाया जाता है ऐसा ही एक मामला सामने आया है जहां एक महिला की चालाकी पकड़ी गई है देखे रिपो इन तसकरों की चालाकी देखकर हमारे एरपोर्ट सेक्योरिटी गार्ड और कस्टम विभाग के अधिकारी भी भौचक की रह जाते हैं ये कभी अंडर्वेर में सोना छुपा कर लाने की कोशिश करते है तो कभी पानी की बोतल पर लगे पनली पर गिरे चिपका कर वही ताजा मामला सुनकर आपके भी आप होश उड़ जाएंगे क्योंकि यहां पर भी तसकरी तो हुई है लेकिन इन सभी चालाकियों से और भी दो कदब आगे जाकर जहां पर एक मॉस्टराइजर क्रीम के डब रोम के कोचिन से आई एक महिला यात्रे के हवाले से 36,640 ग्राम सोना पकड़ा है कस्टम अधिकारियों ने चहरे पर लगाने वाली नीवीय क्रीम के डब्बे से सोना जब्त किया है कोचिन कस्टम विभाग ने बताया कि सोने की तसकरी का ये एक नया तरीका अब तक का साम वही कस्टम विभाग के अधिकारियों ने मामले की जानकारी देते हुए कहा कि रोम से कोचिन आई एक महिला को AIU बैच के अधिकारियों ने ग्रीन चैनल पर रोका था महिला के चेक-इन बैगेज को स्कैन करने पर एक संदिक्त छवी देखी गई उसके बाद उसके सामान की जाच की गई जाच में एक गोला का राकार में चार कच्चे सोने की चूडियां क्रीम के एक पैकेट के अंदर छिपी हुई पाए गई पता दे कि इस क्रीम के डब्वे को एक जूते के अंदर छिपा कर रखा गया था 36 लाख रुपए कीमत का 640 ग्राम सोना बरामत कर जब्त कर लिया गया है और आगे की जाच फिलहाद जारी है बिरो रिपोर्ट के बीसी निउज